अस्सलाम वालेकुम बच्चों, आप लोगों को मालूम है कि हमारा ये FSC Mathematics Part 2 का सिलेबस चल रहा है और चैप्टर नंबर सिक्स हम शुरू कर चुके हुए हैं, जिसका टाइटल जो है वो कॉनिक सेक्शन बनता है, तो वो हम शुरू कर चुके हुए हैं। बच्चों, एक्सरसाइज 6.2 हमारी कंटिन्यू है और लेक्चर नंबर 115 तक हमने एक्सरसाइज 6.2 के क्वेश्चन नंबर सिक्स तक जो है वो डिस्कस किए थे। ये लेक्चर नंबर 116 है और क्वेश्चन नंबर सेवन से ऑनवर्ड उम्मीद है कि इस लेक्चर में हम इस एक्सरसाइज को कंप्लीट करेंगे। तो तीनों सवाल जो हम सवाल एक्सरसाइज के करने वाले हैं इस लेक्चर के अंदर मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है, तो मैं चाहूँगा कि आप इस लेक्चर को आखिर तक देखें ताकि अगर आपको जो है इन तीनों अहम सवालों का पता चल सके। बाकी बच्चों, कॉनिक सेक्शंस में ये हमारा पहला टॉपिक चल रहा है, ये सर्कल चल रहा है और सर्कल का जो टॉपिक है डेफिनेटली ये KPK Board, Balochistan board, Sindh board में भी मौजूद है। डेफिनेटली हमारा ये सिलेबस Punjab Board को और Azad Jammu and Kashmir और Federal board को तो कवर करता ही है, साथ बाकी जो तीनों बोर्ड्स हैं उनमें भी ये टॉपिक्स मौजूद हैं। क्वेश्चंस चेंज हो सकते हैं लेकिन आइडिया जो है बहरहाल सेम रहता है। तो इन बोर्ड्स के जो बच्चे हैं वो भी हमारे साथ एफिलिएट हो सकते हैं, वो भी इस लेक्चर से फ़ायदा उठा सकते हैं। तो बच्चों शुरू करते हैं लेक्चर के ऊपर बात करते हैं, लेक्चर शुरू करते हैं। तो लेक्चर शुरू करने से पहले रिक्वेस्ट है कि अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब कर लिया है तो बहुत अच्छी बात है, नहीं किया तो काइंडली काइंडली सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल के आइकन को प्रेस करके ऑल नोटिफिकेशन ऑन कर दीजिए ताकि हमारा सिलसिला जो है वो चलता रहे। मैं जो भी नया लेक्चर अपलोड करूँ आपको उसका नोटिफिकेशन मौसूल हो। बाकी बच्चों जो हमारे न्यू व्यूवर्स हैं उनसे रिक्वेस्ट है कि एक तो चैप्टर सिक्स को शुरू से देखेंगे ताकि आपको अच्छी तरह से बात समझ में आए। दूसरा, अगर आपको ये वाइट बोर्ड पर लिखा हुआ ब्लर दिखाई दे रहा है तो आप अपनी वीडियो क्वालिटी जो है वो इंक्रीज़ कर दीजिए ताकि आपको वाइट बोर्ड जो है वो बिल्कुल क्लियर दिखाई दे। तो बच्चों शुरू करते हैं लेक्चर को। तो क्वेश्चन नंबर सेवन एक्सरसाइज 6.2 का हम करने जा रहे हैं। इसमें देखिए लिखता है find the equation of tangent to the circle. Circle की Equation of Tangent मालूम करनी है, जबकि टेंजेंट जो है वो पैरेलल है इस लाइन के फर्स्ट पार्ट में लिखा हुआ है, सेकंड पार्ट में लिखा हुआ है, परपेंडिकुलर है इस लाइन के ऊपर। तो बच्चों ये बड़ा इंटरेस्टिंग सा आइडिया है जिसके ऊपर हमें वर्कआउट करना है, थोड़ा सा इसको समझना है कि ये क्या करते हैं इसमें। तो Equation of Tangent और नॉर्मल जो है बच्चों हम लोगों ने डिस्कस की थी क्वेश्चन नंबर वन के अंदर और क्वेश्चन नंबर टू के अंदर। तो मैं चाहूँगा कि पहले आप वो क्वेश्चन नंबर वन और टू भी देख लें ताकि आपको बात समझ में आ जाए, या उसको रिकॉल कर लें ताकि आपको बात समझ में आ जाए कि पॉइंट के ऊपर Equation of Tangent कैसे निकालते हैं और Equation of Tangent उस वक्त कैसे कैलकुलेट करते हैं जब उसका जो स्लोप है वो हमें गिवन हो। तो देखते हैं जी सोल्यूशन के अंदर। जी बच्चों सोल्यूशन है जी हमारे पास क्वेश्चन नंबर सेवन का, तो हमने सोल्यूशन के ऊपर बात करनी है। तो बच्चों सबसे पहले ना हमें सर्कल की इक्वेशन चाहिए। हम यहाँ पर लिखते हैं जी इक्वेशन है गिवन Given x square plus y square this is equal to two. अगर मैं इसको स्टैंडर्ड फॉर्म में कन्वर्ट करूं, यानी इसको रेडियस वाली फॉर्म में ले जाऊं, तो ये लिखा जाएगा x square plus y square under root two whole square. तो यहाँ पर रेडियस को मैं आर के बजाय ए से फ़र्ज़ करूँगा। मैं यहाँ पर लिखता हूँ जी radius is equal to a, और ए जो है वो किसके इक्वल है, अंडर रूट टू के इक्वल है। अच्छा, अब मैं यहाँ पर Equation of Tangent फ़र्ज़ करने लगा हूँ। बच्चों ये फार्मूला है, जब आपको टेंजेंट का स्लोप गिवन हो तो इस फार्मूले से आपने Equation of Tangent निकालनी है। तो वो फार्मूला है equation of tangent y is equal to m x plus minus under root plus minus a under root one plus m square. बच्चों ये फार्मूला आप लोगों ने याद रखना है कि अगर आपको टेंजेंट का स्लोप गिवन हो तो ये फार्मूला जी y is equal to m x plus minus a into under root one plus m square. तो बच्चों ए की कीमत तो हमारे पास मौजूद है, अब m क्या है, m उसने हमें बताया हुआ है कि टेंजेंट पैरेलल है इस लाइन के, तो हम यहाँ से हासिल कर लेंगे। देखिए मैं यहाँ पर लिखता हूँ जी tangent is tangent is parallel to, यहाँ पे हम लिख लेते हैं इसका फर्स्ट पार्ट कि tangent is parallel to x minus two y plus one is equal to zero. तो इसका मतलब है इसका स्लोप हम निकालते हैं। हम यहाँ पर लिखते हैं जी slope of tangent this will be equal to m, और m क्या होगा, देखें टेंजेंट का स्लोप और इस गिवन लाइन का स्लोप बराबर होना है क्योंकि टेंजेंट और लाइन पैरेलल है। तो बच्चों ये बनेगा minus coefficient of x over coefficient of y, so answer is one by two. तो बच्चों m की वैल्यू भी आपको हासिल हो चुकी और a की वैल्यू भी हासिल हो चुकी। तो अब आपने इक्वेशन वन बनानी है, इसमें आपने वैल्यूज़ पुट करनी है। आपने कहना है जी now y is equal to m की जगह पे पुट होगा one by two x plus minus a की जगह पुट होगा under root two into under root one plus m की वैल्यू यहाँ पे वन बाय टू पुट करेंगे तो वन बाय टू का स्क्वायर हो जाएगा बच्चों वन बाय फोर। सो इस बात को लिखा जाएगा y is equal to one by two x plus minus under root two into under root four plus one five by four, और इस बात को लिखा जाएगा y is equal to one by two x plus minus under root ten divided by two. पूरी इक्वेशन को टू से बच्चों मल्टीप्लाई करेंगे तो ये बन जाएगा हमारे पास Two y is equal to x plus minus under root ten और इक्वेशन बन जाएगी x minus two y plus minus under root ten, this is equal to zero. तो बच्चों प्लस के साथ ये एक टेंजेंट हासिल होगा, माइनस के साथ जो है वो दूसरा टेंजेंट हासिल होगा। तो अब आपके पास जो फर्स्ट पार्ट है उसका तो आंसर हो गया ये। अब आते हैं सेकंड पार्ट के ऊपर। तो सेकंड पार्ट जो दिया हुआ है उसमें लिखा हुआ है tangent, tangent perpendicular, tangent perpendicular to the line, to line three x plus two y is equal to six. तो इसका मतलब है लाइन का स्लोप आपने मालूम करना है, उसका नेगेटिव रेसिप्रोकल लेंगे तो टेंजेंट का स्लोप बनेगा। तो हम यहाँ पर देखें, लिखते हैं जी slope of line, slope of line this is equal to minus coefficient of x over coefficient of y. अब यहाँ पे आप लिखेंगे स्लोप ऑफ टेंजेंट। अब स्लोप ऑफ टेंजेंट जो है वो m के बराबर है और वो किसके बराबर होगा, एक तो साइन चेंज करना है पॉजिटिव, दूसरा रेसिप्रोकल लेना है, so this is two by three. अब ये m की वैल्यू जो है आपने फिर इसके अंदर पुट कर देनी है, a और m की वैल्यू यहाँ पुट करेंगे तो दूसरा टेंजेंट हासिल हो जाएगा। आपने करना है जी now y is equal to two by three x plus minus a की जगह पे वैल्यू पुट करेंगे under root two into under root one plus m की वैल्यू पुट करेंगे two by three whole square. So इसको अब आपने करना है जी simplify, y is equal to two by three x plus minus under root two into under root four by nine, तो nine plus four this is under root thirteen by nine हो जाएगा। So this is y is equal to two by three x plus minus under root, ये अंडर रूट टू अंदर मल्टीप्लाई होगा तो अंडर रूट ट्वेंटी सिक्स नीचे थ्री आ जाएगा। पूरी इक्वेशन को थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे, three y this is equal to two x plus minus under root twenty six होगा। इसके बाद बच्चों आप लोगों ने लिखना है जी two x minus three y plus minus under root twenty six equal to zero. तो एक टेंजेंट की इक्वेशन हो जाएगी two x minus three y plus under root twenty six equal to zero. दूसरी टेंजेंट की इक्वेशन हो जाएगी two x minus three y minus under root twenty six is equal to zero. तो बच्चों ये हमारे पास क्वेश्चन का आंसर होगा, यानी फोर टेंजेंट बने according to the situation. Two tangents इसके पैरेलल हो गए और टू टेंजेंट इसके परपेंडिकुलर हो गए। तो बच्चों ये हमारे पास कैलकुलेशन है। उम्मीद है कि आपको बात समझ में आ गई होगी, कोई मुश्किल काम नहीं है। जस्ट आपने रेडियस निकालना है, ए फार्मूला लिखना है, स्लोप निकालना है टेंजेंट का, इस फार्मूले में वैल्यूज पुट करके सिंप्लीफाई कर देना है, दैट्स इनफ। तो परपेंडिकुलर के केस में भी यही कुछ करना है। तो उसके बाद देखते हैं बच्चों क्वेश्चन नंबर एट। जी बच्चों क्वेश्चन नंबर एट ज़रा देखिए, इसमें लिखता है find the equation of the tangent drawn from the point. बच्चों इसका सेकंड पार्ट मैंने सेलेक्ट किया है, फर्स्ट पार्ट और थर्ड पार्ट ज़रा मेरा ख्याल है कि आसान हो जाएगा, इसलिए वो उसमें सेंटर और रेडियस निकालना होता है सर्कल का, तो यहाँ पे हमें निकालना पड़ेगा, वहाँ पे ऑटोमेटिकली आपको मिल जाएगा, तो इसलिए सेकंड पार्ट मैंने सेलेक्ट कर लिया। अब देखें तरीकाकार क्या करना है। ये हमारे पास सॉल्यूशन में एक सर्कल है, ये सर्कल जो हमें गिवन है। अच्छा, उसके बाद यहाँ पर ना एक पॉइंट हमें minus one comma two given है। इस पॉइंट से गुजरता हुआ जो सर्कल का टेंजेंट है, हमें वो टेंजेंट बच्चों मालूम करना है। तो बहुत आसान सी बात है कि इस पॉइंट से गुजरता हुआ एक लाइन मालूम करें जो इस सर्कल का क्या बने, टेंजेंट बने। तो हम जानते हैं कि अगर ये पॉइंट सर्कल के बाहर है तो इससे कितने टेंजेंट्स ड्रा किए जा सकते हैं, टू टेंजेंट्स जो हैं वो ड्रा किए जा सकते हैं। तो हमने इन दोनों टेंजेंट्स की इक्वेशन जो है वो कैलकुलेट करनी है और बहुत ईजी सा काम है कि कैसे हमने कैलकुलेट करनी है। हम यहाँ पर लिखते हैं जी गिवन पॉइंट, गिवन पॉइंट है जी हमारे पास माइनस वन कोमा टू और गिवन सर्कल क्या है, given circle x square plus y square plus four x plus two y equal to zero. अब इस गिवन सर्कल का बच्चों आप लोगों ने सेंटर मालूम करना है और रेडियस जो है वो मालूम करना है। तो देखिए मैं यहाँ से करता हूँ जी two g is equal to four, two f is equal to two और सी इज़ इक्वल टू हो जाएगा ज़ीरो। तो जी की वैल्यू हो जाएगी हमारे पास टू और एफ की वैल्यू हो जाएगी वन और सी हो जाएगा ज़ीरो के इक्वल। तो सेंटर बनेगा इस सर्कल का centre, this is minus g minus f, तो ये बनेगा minus two comma minus one और इसका रेडियस क्या बनेगा, देखिए रेडियस बनेगा under root g square plus f square minus c, so this is under root five. Okay, तो ये गिवन सर्कल के मुताबिक इंफॉर्मेशन हो गई। अब हम यहाँ पर लिखते हैं equation of tangent, equation of tangent passes through, अब पास कहाँ से कर रही है, ये पॉइंट भी इंपॉर्टेंट है, तवज्जो तलब है, माइनस वन कोमा टू से पास कर रही है, and having slope m, and having slope m, यानी सर टेंजेंट का जो स्लोप है वो m हमने अपनी तरफ से फ़र्ज़ कर लिया, भाई कोई m स्लोप है, लेकिन गुज़र कहाँ से रहा है, वो इस पॉइंट से गुज़र रहा है। तो बच्चों इस पॉइंट को हम x one y one consider कर लेते हैं। तो हम यहाँ पर लिखते हैं जी इक्वेशन ऑफ द टेंजेंट. देखिए यहाँ पे फार्मूला मैं यूज़ करने लगा हूँ, y minus y one equal to m into x minus x one. Chapter number four में हमने पढ़ा था स्लोप पॉइंट फार्मूला, ये वो फार्मूला मैं यहाँ पे यूज़ कर रहा हूँ। अब चूँकि ये एक्स वन और वाई वन की वैल्यू मौजूद है तो मैं यहाँ पे इसमें पुट करता हूँ, तो ये बनेगा हमारे पास y माइनस वाई वन की जगह पे टू हो जाएगा, m into x minus x one की जगह माइनस वन जब पुट करेंगे तो माइनस और माइनस प्लस वन हो जाएगा। सो, इसको सिंप्लीफाई करते हैं, ये लिखा जाएगा y minus two is equal to m x plus m, and this is m x minus y plus m plus two is equal to zero. ये बच्चों टेंजेंट की इक्वेशन हमें क्या हो गई, हासिल हो गई। अब इसमें जो सारी बात है वो क्या है कि m की वैल्यू हमने फाइंड करनी है। तो बच्चों मैं यहाँ पे ये फ़र्ज़ कर लेता हूँ कि ये मेरे पास टेंजेंट की इक्वेशन बनती है m x minus y plus m plus two equal to zero. अब अगर ये सर्कल का टेंजेंट बनता है तो इसका सेंटर से डिस्टेंस अगर लिया जाए तो वो रेडियस के बराबर होगा, जबकि इसका सेंटर बच्चों हमारे पास हमें पता है minus two comma minus one है। तो अब टेंजेंट लाइन का सेंटर से डिस्टेंस रेडियस के बराबर रख कर m की वैल्यू निकालनी है, तो बहुत इजी है। यानी अब आपको पता है कि पॉइंट का लाइन से डिस्टेंस कैसे लिया जाता है, चैप्टर नंबर फोर में हमने पढ़ा हुआ है कि पॉइंट का लाइन से डिस्टेंस कैसे लिया जाता है। तो आप यहाँ पर लिखते हैं जी नाउ m इंटू एक्स की जगह आपने माइनस टू पुट करना है, माइनस वाई, वाई की जगह माइनस वन पुट करना है, plus m plus two mod over under root coefficient of x square plus coefficient of y square, this is equal to, यानी ये हो गया सेंटर का लाइन से डिस्टेंस, और ये डिस्टेंस किसके बराबर रखा जाएगा, रेडियस के बराबर रखा जाएगा, और रेडियस की कीमत हमारे पास अंडर रूट फाइव जो है वो मौजूद है। तो बच्चों ये काम हमने कर लिया। अब सिंप्लीफिकेशन है, नथिंग एल्स। यहाँ पे देखिए मैं कैलकुलेट करता हूँ, this is minus two m plus m, minus m बचेगा, प्लस वन प्लस टू करेंगे तो प्लस थ्री आ जाएगा, और ये हो जाएगा हमारे पास Under root m square plus one is equal to under root five. अब जब तक ये अंडर रूट्स ख़त्म नहीं होंगे तब तक सवाल आगे हल नहीं होना। तो अंडर रूट्स ख़त्म करने के लिए हमें क्या करना है, बोथ साइड स्क्वायर ले लेना है। So this is minus m plus three whole square over this is m square plus one is equal to five. तो बच्चों ये क्रॉस मल्टीप्लिकेशन करेंगे, इधर स्क्वायर ओपन करेंगे, this is m square plus nine minus six m is equal to five m square plus five. यानी मैंने लेफ्ट साइड में स्क्वायर ओपन किया, ये एम स्क्वायर प्लस वन को इधर जाके फाइव से मल्टीप्लाई कर दिया। अब यहाँ से आगे सारी वैल्यूज़ को उधर ले जाएंगे तो ये एम स्क्वायर जाके माइनस होगा, फोर एम स्क्वायर प्लस हो जाएगा सिक्स एम, नाइन उधर जाके माइनस होगा, minus four equal to zero. पूरी इक्वेशन को टू से डिवाइड किया जा सकता है, two m square plus three m plus two is equal to क्या हो जाएगा, ज़ीरो हो जाएगा। बच्चों यहाँ से आगे आपने इसकी करनी है जी फैक्टराइजेशन, और फैक्टराइजेशन के हवाले से two m square plus four m minus m, बल्कि इसको यहाँ पे हाँ, और ये प्लस टू गलती से हो गया, माइनस टू होना था, minus two equal to zero हो जाएगा। अब यहाँ से आगे टू एम कॉमन लेंगे, m minus m plus two बचेगा, माइनस वन कॉमन लेंगे, m plus two equal to zero आ जाएगा। बच्चों m की एक वैल्यू हासिल होगी वन बाय टू और m की दूसरी वैल्यू हासिल होगी माइनस टू। तो ये एक वैल्यू वन बाय टू, इसको हम अल्फ़ा का नाम दे देते हैं, अल्फ़ा का। तो m की वैल्यू वन बाय टू अल्फ़ा में पुट करेंगे, सिंप्लीफाई करके एक इक्वेशन बन जाएगी। M की वैल्यू माइनस टू पुट करेंगे तो दूसरी इक्वेशन बन जाएगी। देखिए मैं यहाँ पे ज़रा थोड़ा सा तंग तंग करके कर देता हूँ, उम्मीद है कि आपसे हो भी जाएगा। One by two x minus y plus one by two plus two is equal to zero. बच्चों जहाँ जहाँ m था मैंने वहाँ वहाँ पे वन बाय टू पुट करके इसको सिंप्लीफाई करना है, और फिर दूसरी तरफ ये हो जाएगा minus two x minus y minus two plus two equal to zero. तो डियर स्टूडेंट्स इसको आपने वैल्यूज पुट करके मुख्तसर कर लेना है, उम्मीद है कि एक लाइन और आप जो है वो कर लेंगे। तो ये था बच्चों हमारे पास क्वेश्चन। तो मेरा ख्याल है कि इस क्वेश्चन में प्रैक्टिस तो करनी पड़ेगी, प्रैक्टिस के बगैर तो होगा नहीं, तो इसलिए आपको प्रैक्टिस करनी पड़ेगी, इसको अच्छी तरह से गौर से देखना पड़ेगा। और ख़ास तौर पे यहाँ पर देखें चैप्टर नंबर फोर का फार्मूला इस्तेमाल हुआ है, स्लोप पॉइंट फार्मूला। फिर जब यहाँ पर पहुँचेंगे तो ये टेक्निक आपने याद रखनी है कि इस लाइन का सेंटर से डिस्टेंस रेडियस के बराबर रखना है। इसके बाद आपको स्क्वायर लेना है, स्क्वायर लेने के बाद आपको इक्वेशन सिंप्लीफाई करके एम की दो वैल्यूज़ निकालनी है, वो दोनों वैल्यूज़ अल्फ़ा में पुट करेंगे तो दो जवाब आ जाएंगे। तीनों पार्ट जो है वो सेम मेथड से होंगे। तीनों पार्ट्स में पहले आपने सर्कल का सेंटर और रेडियस मालूम करना है, फिर इसी तरीके से आगे कैलकुलेट करना है। उम्मीद है कि आप इंशाअल्लाह।
कर लेंगे। इसके बाद देखते हैं बच्चों question number nine, it's a most important question. तो मैं चाहूँगा कि वो लेक्चर आखिर तक आप देखें ताकि वो क्वेश्चन आपको अच्छी तरह से क्लियर हो। चलें देखते हैं जी क्वेश्चन नंबर नाइन। देखिए बच्चों क्वेश्चन नंबर नाइन में हमारे पास लिखा हुआ है find equation of the chord of contact of the tangent drawn from the point four comma five to the circle. अच्छा, अब हमें ना सर्कल के ऊपर एक पॉइंट लेना है और उस पॉइंट पर Equation of Tangent ड्रा करनी है। तो हम यहाँ पर लिखते हैं वी नो that, बल्कि यहाँ पे हम सर्कल को लिख लेते हैं, ये लिख लेते हैं जी two x square plus two y square minus eight x plus twelve y plus twenty one equal to zero. पहले आपने इस पूरी इक्वेशन को टू से डिवाइड करना है ताकि हमारा एक्स स्क्वायर और वाई स्क्वायर का जो कोफिशिएंट है वो वन हो जाए और फिर जी एफ और सी की जो वैल्यू है वो हमें प्रॉपर हासिल हो जाए। तो ये हो जाएगा माइनस फोर एक्स प्लस हो जाएगा सिक्स वाई प्लस हो जाएगा twenty one by two is equal to zero. तो अब यहाँ से टू जी की वैल्यू हो जाएगी आपके पास बच्चों माइनस फोर, टू एफ की वैल्यू हो जाएगी सिक्स और सी की वैल्यू हो जाएगी twenty one by two, twenty one by two. तो यहाँ से आगे हमने क्या करना है, g is equal to minus two, f is equal to क्या होगा, थ्री होगा और c की वैल्यू हो जाएगी twenty one by two. Equation of tangent, तो बच्चों Equation of Tangent का फार्मूला हम लोग जानते हैं वो है एक्स एक्स वन। ये आ, दो लेक्चर्स पहले लेक्चर नंबर वन फोर्टीन में हमने Equation of Tangent का जो फार्मूला था वो डिस्कस किया था। तो ये x x one plus y y one plus g into x plus x one plus f into y plus y one plus c equal to zero. ये था हमारा equation of tangent at the point x one y one पर। तो बच्चों अब हम क्या करते हैं, यहाँ पे जी एफ और सी की जो वैल्यू है वो पुट करते हैं। तो यहाँ पे हो जाएगा हमारे पास x x one plus y y one, g की वैल्यू हो जाएगी माइनस टू, तो ये माइनस टू करके एक्स प्लस एक्स वन हो जाएगा। एफ की वैल्यू थ्री हो जाएगी तो three into y plus y one और सी की वैल्यू हो जाएगी हमारे पास twenty one by two is equal to zero. अब बच्चों यहाँ से आगे मैं एक पॉइंट लिखने लगा हूँ, आप ज़रा इसको तवज्जो से देखेंगे। मैं कहता हूँ जी यहाँ पे tangent Tangent passes through, tangent कहाँ से पास कर रहा है, टेंजेंट पास कर रहा है जी, ये पॉइंट हमें गिवन है यहाँ से फोर कोमा फाइव, इस पॉइंट से पास कर रहा है। तो ये जो पॉइंट है ना फोर कोमा फाइव, ये इक्वेशन में x और y की जगह आपने पुट करना है, एक्स वन और वाई वन की जगह पे पुट नहीं करना। तो ये बनेगा हमारे पास, देखें four x one as it is plus y की जगह फाइव हो जाएगा, five y one minus two into बच्चों x की जगह पे four plus x one as it is plus three into y की जगह पर five y one as it is plus हो जाएगा twenty one by two, this is equal to zero. अब आप सोच रहे होंगे कि जनाब ये x और y की जगह पे क्यों पुट किया, क्योंकि एक्स वन और वाई वन जो है पॉइंट ऑफ टेंजेंसी है, ये और चीज़ है, और सर्कल का टेंजेंट गुजर यहाँ से रहा है तो ये और चीज़ है। अब मैं इसकी अगर डायग्राम बना दूँ तो आपको बात समझ में आ जाएगी। देखिए मैं यहाँ पर एक डायग्राम छोटी सी रफ सी रफ सी बना रहा हूँ। ये सर्कल है, ये पॉइंट ऑफ टेंजेंसी है एक्स वन और वाई वन, और ये पॉइंट है जी फोर कोमा फाइव। तो इसका मतलब है कि ये पॉइंट टेंजेंट जो है वो ए से गुजर रहा है और इस पॉइंट से गुजर रहा है, तो लिहाजा four five x one y one की जगह पे तो पुट हो नहीं सकता, ये दो मुख्तलिफ चीज़ें हैं। तो वेरिएबल की जगह बहरहाल ये पॉइंट पुट हो सकता है। तो मैंने वेरिएबल x और y की जगह पे ये वैल्यूज़ पुट कर दी। अब यहाँ से आगे आपने इसको सिंप्लीफाई करना है। आप करेंगे जी now four x one plus five y one, this is minus eight minus two x one, फिर हो जाएगा plus fifteen plus three y one plus हो जाएगा twenty one by two is equal to zero. अब यहाँ से आगे आप सिंप्लीफाई करेंगे, four x one minus two x one, this is two x one, five y one plus three y one, this is eight y one. बच्चों माइनस एट प्लस फिफ्टीन ये सेवन हो जाएगा, तो हम यहाँ पर लिखेंगे seven plus twenty one by two is equal to zero. अब आपने मज़ीद सिंप्लीफिकेशन करनी है, पूरी इक्वेशन को टू से मल्टीप्लाई कर दें, four x one plus sixteen y one plus fourteen plus twenty one is equal to zero. तो ये हो जाएगा four x one plus sixteen y one plus fourteen plus sorry thirty five equal to zero. ये था बच्चों Equation of Tangent. चलें मैं यहाँ पे लिख देता हूँ equation of tangent at the point A of x one y one. अब इसी तरीके से ज़ाहिरी बात है एक पॉइंट बी भी होगा, equation of tangent at the point B भी मालूम की जाएगी। तो मैं यहाँ पे उसके कोऑर्डिनेट हम फ़र्ज़ कर लेते हैं कि वो एक्स टू और क्या है वाई टू है। तो मैं लिखता हूँ जी equation of tangent Equation of tangent at B of x two y two. तो फिर पूरा प्रोसेस ही सारा हमें करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि x1 और y1 को हटाकर इसकी जगह क्या आ जाएगा, x2 y2 आ जाएगा। तो सेम वे में कैलकुलेट करते हुए यही इक्वेशन हासिल होगी। तो लिहाजा हम यहाँ पर लिख देते हैं similarly, similarly this is four x two plus sixteen y two plus thirty five is equal to क्या होगा, ज़ीरो होगा। तो दोनों पॉइंट्स पर जो टेंजेंट्स हैं वो मैंने ड्रा कर लिए। अब हमारा जो क्वेश्चन है वो है question find the equation of chord of contact. तो बच्चों Chord of Contact क्या होता है? ऐसा कार्ड जो ए और बी से गुजरेगा उसकी इक्वेशन मालूम करने को हमें कह रहा है। जो ए और बी से गुजरेगा, दोनों पॉइंट ऑफ टेंजेंसीज से जो कॉर्ड गुजरेगा उसको हम Chord of Contact कहते हैं। तो अब वो जो Chord of Contact की इक्वेशन है वो मैं लिखने जा रहा हूँ, ज़रा नोट कीजिएगा। मैं यहाँ पर लिखता हूँ जी chord of contact, this is four x, यानी इन दोनों इक्वेशंस में से आपने एक्स वन और एक्स टू को एक्स से रिप्लेस कर देना है, वाई वन और वाई टू को वाई से रिप्लेस कर देना है, और जो कांस्टेंट है वो एज इट इज़ आ जाएगा, this is equal to zero. तो इसको आप नाम दे देंगे Chord of Contact का। तो मेरा ख्याल है कि बहुत आसान सी बात थी, यही हमारा आंसर था, बहुत इजी सी बात थी। पहले आपने equation of tangent at A of x one y one calculate कर ली, सिमिलरिटी यूज़ करते हुए equation of tangent at the point B x two y two पे कैलकुलेट कर ली, एक्स वन एक्स टू को रिप्लेस एक्स से किया, वाई वन वाई टू को रिप्लेस वाई से किया, तो आपको एक Chord of Contact जो है बच्चों हासिल हो गया। तो ये इंपॉर्टेंट लॉन्ग क्वेश्चन है, इस लॉन्ग क्वेश्चन को आप लोगों ने याद रखना है। तो उम्मीद है कि ये आपको समझ भी आ गया होगा, और अगर नहीं आया तो थोड़ा सा इसको दोबारा देख लें, अच्छी तरह से अंडरस्टैंड करें और इसके ऊपर प्रैक्टिस करें। दो तीन बार इसको हाथ से गुजारेंगे तो इंशाअल्लाह फिर आपको ये अच्छी तरह से याद हो जाएगा। तो उम्मीद है कि आपको ये लेक्चर समझ आ गया होगा, और अगर समझ आ गया तो काइंडली इसको आपने लाइक करना है, लाइक के बटन को ज़रूर प्रेस करना है, और इस लेक्चर का जो लिंक है वो आपने अपने दोस्तों के साथ शेयर करना है, चैनल का नाम अपने दोस्तों को बताना है, चैनल का नाम लिंक अपने दोस्तों के साथ शेयर करना है। बिलखसूस जो इस वक्त पाकिस्तान से बाहर हैं लोग, वो उनको कुछ टाइम मिल चुका हुआ है, तो लिहाजा मैं चाहूँगा कि मतलब आप उनको ज़रूर बताइए, उन कज़न्स को, उन फ्रेंड्स को जो मतलब पाकिस्तान से बाहर हैं, वो इस वक्त बड़े मुश्किल हालात में हैं, तो मतलब उनको ये एक्सपेंसेस बियर करने पड़ रहे होते हैं, तो अगर हम किसी के काम आ जाएंगे तो बेहतर होगा। या ऐसी बहनों के साथ जो पर्दे की वजह से बाहर नहीं निकल सकती बच्चों, उनके साथ ज़रूर शेयर कीजिए। या ऐसे आपके कज़न भाई जो मतलब डिसेबल हैं, किसी वजह से किसी बंदे के बगैर वो बाहर नहीं जा सकते, तो उनके साथ ज़रूर शेयर कीजिए इस चैनल को। मेरा मकसद इन्हीं लोगों की हेल्प करना है। तो अल्लाह खैर करेगा इंशाअल्लाह, आप मेरे इस पॉजिटिव वर्क में मेरा साथ देंगे। तो उम्मीद है कि इस चैनल को आगे बढ़ाएंगे, आप इसको प्रमोट करेंगे। और अपने जो इस वक्त जूनियर्स आपके आ रहे हैं फ़र्स्ट ईयर के अंदर, मैट्रिक से फ़र्स्ट ईयर में जो बच्चे आ रहे हैं, तो ज़ाहिरी बात है अभी फ़िलहाल वो ट्यूशन्स वगैरह पर नहीं जा रहे, तो काइंडली उनको आपने गाइड करना है, उनको इस चैनल के मुतल्लिक बताना है, उनको बताना है कि आप लोगों ने कैसे रीड आउट किया इस चैनल से, कैसे अपने स्टडी की और उनको कैसे करनी चाहिए, तो आपने उनको ज़रूर गाइड करना है। Thank you बच्चों, उम्मीद है कि आप ये सारी पॉजिटिव एक्टिविटीज़ करेंगे, अच्छाई कर के लिए करेंगे। Thank you. Next lecture तक के लिए अल्लाह हाफिज़।